आज से पंद्रह हजार साल पहले, आज से पंद्रह हजार साल पहले यानी ईसा पूर्व तेरह हजार साल पहले ये दुनिया कैसी थी, ये दुनिया कैसी थी, ये दुनिया कैसी थी और लोग किस तरह जीते थे, और लोग किस तरह जीते थे, उस युग को क्या युग कहा जाता था, उस युग को क्या युग कहा जाता था। तो आज हम बात करेंगे आज से पंद्रह हजार साल पहले की दुनिया की, आज से पंद्रह हजार साल पहले की दुनिया की। नमस्कार। आज से पंद्रह हजार साल पहले की दुनिया को कहा जाता था प्राग ऐतिहासिक काल। क्या कहा जाता था? प्राग ऐतिहासिक काल यानी पाषाण काल। इस काल में मनुष्य जंगली जीवन जीता था। क्या जीवन जीता था? जंगली जीवन जीता था। वे जंगलों में रहते थे और जंगली कंद मूल फल को खाते थे। साथ ही वे जानवरों का शिकार भी करते थे। क्या करते थे? जानवरों का शिकार करते थे और उसका मांस का मांस खाते थे, कच्चा मांस खाते थे। और आदि मानव समूहों में रहा करते थे। वे लोग समूहों में रहा करते थे और समूहों के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान चले जाते थे। एक जगह रहते, फिर समूह के साथ दूसरे जगह पर चले जाते थे। उस जमाने में ना घर था, न खेत खार, कुछ भी नहीं था। उस जमाने में लोग घर को जानते भी न थे, घर को नहीं जानते थे, ना ही खेती किसानी होता था, खेती किसानी के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। उन दिनों पहनने के लिए कपड़ा भी न था। क्या था? कपड़ा भी न था। वे लोग पेड़ों की पत्तियों, छाल तथा जानवर की खाल को पहनते थे। कहने का मतलब ये कि वे लोग जंगली जानवरों की तरह समूह में रहते हुए, जंगली जानवरों की तरह समूह में रहते हुए जंगल में घूमा करते थे और जानवरों की शिकार करते थे और मांस को खाते थे। तो उन दिनों तो हथियार था नहीं, तो फिर वे लोग शिकार कैसे करते? अरे भैया, उस दिन जो कहीं पर आसपास ना छोटे छोटे पत्थर पा गए, उस पत्थर को घिसते थे और घिस करके नुकीली बना लेते थे, नुकीला, और उसी पत्थर को मार करके जानवरों का शिकार करते थे। और वे लोग जैसे भी थे, पर एक बात है, वे सब आपस में प्रेम से रहते थे। जो भी खाने को मिलता था मिल बांट करके खाते थे। न जात पात न धर्म कुछ भी नहीं था, न हिंदू मुस्लिम न सिख ईसाई कुछ नहीं था। खाली जो थे सब मानव थे। क्या थे? सब मानव थे। तो मानव समाज के इतिहास में इस काल को पूरा पाषाण कहा जाता है। तो ये तो हुई पूरा पाषाण काल की बात। फिर अगले वीडियो में हम बात करेंगे मध्य पाषाण की बात। नमस्कार।